Hello friends, welcome to Kaise help in Hindi YouTube channel. और आज की इस video में आज आपको बताने वाला हूं कैसे आप Free Mobile गेमिंग ऐप बना सकते हैं। जी हां dosto, आपने बिल्कुल सही सुना कि Free गेम की ऐप कैसे बनाते हैं, वो आज मैं आपको बताने वाला हूं। काफ़ी लोगों ने मुझसे ये पूछा था, क्योंकि मैंने पहले भी एक video बनाई थी इस टॉपिक पर, Free Mobile ऐप कैसे बनाते हैं, तो उसमें काफ़ी लोगों ने कमेंट्स किया था, तो इसलिए मैं ये video बना रहा हूँ। तो चलिए देख लेते हैं और सीख लेते हैं। Dosto सबसे पहले तो आपको अपने ब्राउज़र में टाइप करना है appscare डॉट कॉम और इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपके सबसे पहला ही आपको एक ऑप्शन दिखेगा क्रिएट नाउ, आपने इस पर क्लिक करना है। उसके बाद वो आपसे पूछेगा कि आप किस तरह का ऐप बनाना चाहते हैं, अपनी वेबसाइट के लिए ऐप बनाना चाहते हैं या फिर आप कोई मैसेंजर या मैसेज के लिए ऐप बनाना चाहते हैं जिससे आप Online चैटिंग कर सके अपने दोस्तों से, या फिर कोई ब्राउज़र बनाना चाहते हैं। इसी तरह से आप यहाँ पर रेडियो स्टेशन का भी ऐप बना सकते हैं, रेडियो का, और भी आपको काफ़ी इसमें अच्छी फैसिलिटी मिल जाती है। लेकिन हमें फ़िलहाल इसमें एक गेम की ऐप बनानी है, तो यहाँ पर ऊपर देखेंगे आप, आपको एक ऑप्शन मिलेगा गेम मेकर, आपने इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर गेम मेकर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको पॉपुलर ऐप दिखेंगे, यानी कि जिस टॉपिक पर लोग सबसे ज़्यादा गेम बनाते हैं, गेम के ऐप बनाते हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे एक आपको ऑप्शन मिलेगा ऑल, आपने ऑल पर क्लिक करना है और उसके बाद आप जिस तरह का भी गेम बनाना चाहते हैं वो थीम चूज़ कर लीजिए। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे शो मोर में आपको और यहाँ पर गेम की जो टेम्पलेट्स हैं वो मिल जाएगी। तो फ़िलहाल मैं फ्लैपी का एक ऐप बना देता हूँ, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ये ऐप बनाना बहुत आसान है। तो सबसे पहले तो आपको इसका बैकग्राउंड चूज़ करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, या तो आप ब्लू, डार्क या फिर ये आसमानी कलर का बैकग्राउंड चुन सकते हैं, या फिर इसको आप कस्टम भी कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल इसे यही रहने देता हूँ। उसके बाद जो प्लेयर है आप उसे सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर या इसको भी आप यहाँ से कस्टम कर सकते हैं। तो चलिए मैं प्लेयर में इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर डेड प्लेयर आपको सिलेक्ट करना है कि मरने के बाद वो कैसा लगे, तो आपने इस पर क्लिक करना है या फिर यहाँ पर भी आप कस्टम कर सकते हैं। इसी तरह से आप ये सारी फॉर्मेलिटीज़ है इनको पूरा कर दीजिए। और लास्ट में अगर कोई आप अपना लोगो लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इसको लोगो भी लगा सकते हैं। उसके बाद सिंपल से आपने यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको इस ऐप का नाम देना है, तो चलिए मैं देता हूँ Kaise Help गेम, और यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ पर उसके बाद आपने इस ऐप के बारे में बताना है, इसके बारे में डिस्क्रिप्शन लिखना है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। लिखने के बाद आपने वापस नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर आइकन चूज़ करना है। अगर आप अपना खुद का या आपने जो आइकन बनाया हुआ है पहले से ही उसको लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कस्टम आइकन पर क्लिक कर कर उसे यहाँ से सिंपल से अपलोड कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल इसे यही आइकन रहने देता हूँ। उसके बाद अगर आप अपना एक बार गेम देखना चाहते हैं या अपना ऐप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर click here to see this preview पर क्लिक कर सकते हैं और अपना ऐप या अपना गेम एक बार देख सकते हैं कि वो कैसा दिखेगा बनने के बाद। तो चलिए मैं देख लेता हूँ, ये ऐप इस तरह चलेगा और सबसे शुरू में इसकी लोडिंग होएगी। उसके बाद देख सकते हैं आपका जो ऐप है इस तरह दिखेगा, आपका जो गेम वाला ऐप है। उसके बाद यहाँ आपने आप प्ले करना है और इसकी साउंड आप खोल भी सकते हैं या इसको ऑफ भी कर सकते हैं, इसको प्ले कर सकते हैं गेम को। तो देखिए आपने गेम ऐसा बनाया है। तो चलिए फ़िलहाल मैं नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देता हूँ और जो अपना ऐप है उसे फाइनली क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ पर क्रिएट के बटन पर क्लिक करके उसके बाद ये आपका थोड़ा डिटेल मांगेगा, यानी कि साइन अप करने के लिए बोलेगा। अगर आप चाहे तो अपनी ईमेल आईडी से यहाँ पर साइन अप कर सकते हैं, लेकिन मैं पहले से ही इसमें साइन अप कर रखा है, रजिस्ट्रेशन कर रखा है, तो मैं यहाँ पर facebook से कनेक्ट हो जाता हूँ और लॉगिन हो जाता हूँ। उसके बाद आप देख सकते हैं कि जो आपका ऐप है वो फाइनली तैयार हो चुका है। अगर आप उसे गूगल प्ले पे पब्लिश करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पब्लिश के बटन पर क्लिक कर कर उसे गूगल प्ले स्टोर पर पब्लिश कर सकते हैं, लेकिन उसके आपको कुछ पैसे देने होते हैं। लेकिन अगर आप इसे Free में डाउनलोड करवाना चाहते हैं अपने दोस्तों से या अपने आप, तो यहाँ पर आपको कुछ लिंक मिल जाएंगे और एक क्यूआर कोड मिल जाएगा। आप इन लिंक से या इस क्यूआर कोड से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये video आपको बहुत पसंद आया होगा। तो Youtube पर लाइक का बटन दबाना ना भूलें। अपनी प्रॉब्लम्स, अपने कन्फ्यूज़न हमें हमेशा की तरह कमेंट्स करें और इस video को शेयर करना ना भूलें। Thank you.